हेलो दोस्तों, welcome to mm law classes. आज की इस video में हम डिस्कस करेंगे Indian Evidence Act 1872 की सेक्शन 25 और 26 को। Indian Evidence Act 1872 के चैप्टर 2 में ये सेक्शन है, सेक्शन 25 और सेक्शन 26। 25 और 26 को आज हम यहाँ इस video में डिस्कस करेंगे। सेक्शन ये दोनों ही चैप्टर 2 में है और चैप्टर 2 5 से 55 तक है, जो रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स, तथ्यों की सुसंगतता के बारे में है। तथ्यों की सुसंगतता से मतलब ये है कि जो तथ्य रेलिवेंट होंगे उनका कोर्ट में एविडेंस दिया जाएगा, या फिर फैक्ट इन इश्यू होंगे, विवादक तथ्य होंगे, उनका एविडेंस दिया जाएगा। ये सबसे पहले इस चैप्टर की जो सेक्शन है 5 हमें बताती है कि केवल दो ही चीजों का एविडेंस कोर्ट में दिया जा सकेगा, रेलिवेंट फैक्ट और फैक्ट इन इश्यू। तो सेक्शन 6 से लेके सेक्शन 55 तक हमें बताया गया है कि कौन से रेलिवेंट फैक्ट होंगे, उन्हीं में से ये सेक्शन है। ठीक है, ये इस पूरे चैप्टर की जो सेक्शंस है वो जुड़ी हुई है कि भाई मतलब एक ही चीज का वो भाग समझिए आप, पार्ट समझिए। ठीक है, रेलिवेंसी के ऊपर है पूरा चैप्टर। तो सेक्शन 25 और 26 क्या क्या बताती है? सेक्शन 25 बताती है कि पुलिस अधिकारी के समक्ष जो Confession किया जाएगा, पुलिस अधिकारी यानी पुलिस के सामने जो Confession किया जाएगा वो Confession साबित नहीं किया जाएगा, यानी वो इनएडमिसेबल होगा, अग्राह्य होगा वो Confession. ठीक है, सेक्शन 26 में बताया गया है कि पुलिस अभिरक्षा में, पुलिस की अभिरक्षा में जो कोई Confession किया जाएगा वो भी साबित नहीं किया किया जाएगा, यानी वो भी क्या होगा, इनएडमिसेबल होगा और या अग्राह्य होगा। ठीक है, लेकिन इसमें एक कंडीशन है कि अभिरक्षा में यदि वो मजिस्ट्रेट के सामने किया गया है Confession तो वो सुसंगत होगा, यानी वो ग्राह्य होगा, वो साबित किया जा सकेगा कोर्ट में। ठीक है, क्योंकि अभिरक्षा और समक्ष में क्या अंतर है? समक्ष का मतलब है कि किसी ने कोई ऑफेंस किया या कोई ए, किसी ने ए ने बी को गोली मारी, ए ने बी को गोली मारी और ए जाकर पुलिस से कहता है कि भाई मैंने जो है बी को गोली मारी है। ठीक है, तो यहाँ क्या है, कोई अभी एफआईआर नहीं लिखी गई है, कुछ नहीं हुआ है और वो उसके समक्ष जो है कह रहा है। ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, पुलिस के समक्ष होगा। लेकिन जैसे ही वो उसको अरेस्ट करते हैं, अरेस्ट करने के बाद अपनी अभिरक्षा में ले लेते हैं, अपने नियंत्रण में ले लेते हैं, ठीक है, और जाकर कोर्ट में पेश करते हैं, इन्वेस्टिगेशन शुरू करते हैं, तो वहाँ अभिरक्षा क्या होगी, स्टार्ट हो जाएगी। दोनों में ही पुलिस की क्या है, पुलिस के नियंत्रण में है, ठीक है। तो पुलिस अधिकारी के समक्ष या अभिरक्षा में यदि कोई Confession किया जाता है तो वो क्या होगा, वो अग्राह्य होगा, उसको साबित नहीं किया जाएगा, ठीक है। लेकिन 26 में हमें बताया गया है कि मजिस्ट्रेट के सामने अगर Confession किया गया है तो पुलिस अभिरक्षा में भी बेशक हो, वो क्या होगा, वो ग्राह्य होगा, एडमिसेबल होगा। इससे किस किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं प्री में और मेंस में, ये भी हम किस किस तरह के क्वेश्चन फ्रेम होंगे ये भी डिस्कस करेंगे। पहले एक बार क्वेश्चन ये समझ लेते हैं क्या है, ठीक है। तो पुलिस अभिरक्षा में Confession क्यों, क्यों ऐसा है कि नहीं वो ग्राह्य होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि कानून बनाने वालों ने भी ये समझा, समझा कि पुलिस यदि पुलिस के सामने किया गया Confession भी ग्राह्य माना जाएगा तो पुलिस वहीं बैठे हुए इन्वेस्टिगेशन पूरी कर देगी, डरा कर धमका कर थर्ड डिग्री यूज करके जैसे तैसे कर देगी, ठीक है। तो इसलिए पुलिस के सामने जो Confession किया जाएगा वो क्या होगा, इनएडमिसेबल होगा। अब बात आती है कि पुलिस अधिकारी किसको समझा जाएगा। पुलिस अधिकारी वो है जिसको पावर पुलिस की है, ठीक है, जिसको पुलिस की पावर है वो पुलिस अधिकारी है। अब एक केस है pakla narayan swami, pakla narayan swami versus state versus emperor 1939, English case है, अंग्रेजों के टाइम का केस है, इंग्लिश केस नहीं, उन्नीस सौ उनतालीस का केस है pakla narayan swami। तो इसमें क्या था, ये पहले भी मैंने पिछले video में भी इस केस का डिस्कस किया था और ये केस कई बार पूछा जाता है कि Confession के से रिलेटेड केस कौन सा है, pakla narayan swami का। इसमें कोर्ट ने निर्णय दिया था कि Confession क्या है। Confession है किसी अपराध को मान लेना Confession है, किसी अपराध को कबूल कर लेना Confession है, और दूसरी चीज उस अपराध से रिलेटेड जो फैक्ट है उनको मान लेना भी Confession है, ठीक है। तो ये चीज pakla narayan swami में बताई गई थी, लेकिन यहाँ सेक्शन 25 और 26 के रिगार्डिंग इसमें बताया गया था कि जो इन्वेस्टिगेशन से पहले किया गया हो Confession या पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बाद किया गया हो पुलिस के सामने Confession, पुलिस के समक्ष, वो अग्राह्य होगा, ठीक है। या इन्वेस्टिगेशन से पहले हो चाहे बाद में हो, वो इनएडमिसेबल होगा। ये pakla narayan swami ये pakla narayan swali में कहा गया, ठीक है। तो सेक्शन 25 ये है हमारी, सेक्शन 26 अभिरक्षा में है, यदि मजिस्ट्रेट के सामने है तो क्या होगा, वो, अ, एडमिसिबल मान लिया जाएगा Confession. तो क्वेश्चन बनता है पहला कि पुलिस के समक्ष स्वीकृति अग्राह्य होगी, किस सेक्शन में दिया गया है, 25 में दिया गया है। कई बार क्वेश्चन यहां से अलग-अलग तरीके से पूछा गया है। तो सबसे पहली बात याद रखनी है कि पुलिस के समक्ष दिया गया स्वीकृति दिया गया Confession साबित नहीं किया जा सकता, अग्राह्य है, ठीक है। अब सेक्शन 26 से भी इस तरह क्वेश्चन पुलिस अभिरक्षा का जिक्र आए तो सेक्शन 26 है, लेकिन ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया है कि मजिस्ट्रेट के सामने किया गया Confession कौन सी धारा के तहत सुसंगत होगा, ठीक है, वो होगा सेक्शन 26 के तहत। और मेंस में कई बार प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन भी इससे आए हैं कि भाई ए ने बी का मर्डर किया और जाकर पुलिस के सामने Confession किया, पुलिस के समक्ष Confession किया, तो इस Confession की ग्राह्यता या अग्राह्यता की आप जो है, अ, उस पर लिखिए। या कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रॉब्लम बेस इसी तरह और ब-, बताया गया कि सेक्शन 25 के रिगार्डिंग इस क-, कथन की विवेचना कीजिए। तो ये क्वेश्चन आए हैं 25-26 से, मेंस में भी आए हैं, प्री में भी आए हैं, और इससे भी पूछा गया है pakla narayan swali से भी। तो मुझे लगता है बड़ी आसान सी दोनों सेक्शन है। सेक्शन 25 में सीधा सी बात है, समक्ष की गई यदि, अ, ये है स्वीकृति वो है ग्राह्य है, और सेक्शन 26 में यदि अभिरक्षा में की गई है, ठीक है। लेकिन एक, एक दो चीजें हैं यहाँ, जैसे मान लीजिए कोई जेल में है, पुलिस की अभि-, अभिरक्षा में, पुलिस कस्टडी में है, और जेल में वो एक लेटर लिखता है अभियुक्त, और वहां के किसी सर्वेंट को, चपरासी को या किसी पुलिसमैन को वो कहता है कि भाई इसको जो है आप पोस्ट कर दो, और उस लेटर में वो अपने Confession, अपने Confession कर रहा है जिसको वो लेटर लिख रहा है। मान लीजिए वो अपने पिताजी को लेटर लिख रहा है और उसको बता रहा है कि हाँ हाँ मैंने तो ऐसा ऐसा किया था, तो बेशक वो अभिरक्षा में यदि वो लेटर वो चपरासी या कोई भी मैन जिसके थ्रू वो डाक में डलवा रहा है उसको ना देकर किसको दे देता है, वकील को दे देता है, तो वो जो है Confession सुसंगत माना जाएगा, वो साबित किया जा सकता है, वो ग्राह्य होगा। तो ये चीजें इसमें है। क्यों, क्यों होगा? क्योंकि वहां जो है पुलिस का डर उसके बीच में नहीं है, वो एक लेटर लिख रहा है। एक और चीज है कि एक बार एक केस में क्या हुआ था, एक ने आदमी को मारकर उसकी जब चिता जला रहे थे तो वहाँ बैठकर एक लेटर लिखा, अपना Confession किया कि मैंने इस, इस आदमी को लिखा, इसको मारा, और वो लेटर पोस्ट कर दिया पुलिस को। तो वो पुलिस के समक्ष, पुलिस को वो लेटर लिख रहा है, पुलिस को मिला तो Confession जो है वो ग्राह्य होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पुलिस का उसको डर नहीं था, ठीक है। तो इस तरह ये डर हो ना हो, अगर पुलिस के समक्ष किया गया है तो 25 में क्या होगा, अग्राह्य होगा। लेकिन अगर ऐसी स्थिति है कि भाई उसने कहीं और लिखा है, वहाँ आसपास पुलिस भी नहीं थी, तो वो क्या होगा, ग्राह्य होगा, ठीक है। तो ये हमारी छोटी सी सेक्शन है दोनों। मुझे लगता है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अगर लगी है तो आप ज़रूर इसको लाइक ज़रूर करें, वीडियो लाइक आपको ज़रूर करनी है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you very much.